हेलो गाइस तो जल्दी से बताइए चाय किस किस को पसंद है? लेकिन आप सोच रहे होंगे ये किस तरह की चाय है, एकदम पिंक कलर की। तो आज मैं आपके लिए kashmiri noon chai की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कश्मीर में बहुत पी जाती है, वो भी सर्दियों के मौसम में। डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है और हमें अंदर से हीट प्रोवाइड करती है। आइए रेसिपी शुरू करते हैं, जिसके लिए गैस पे रख ले एक पैन और उसमें ऐड कर दे पानी। तो यहाँ पे पानी मैंने एक कप पानी लिया है, बड़ा कप यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। ये kashmiri noon chai कश्मीर में बहुत फेमस है फ्रेंड्स, एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। मीठी चाय आपने बहुत बार पी होगी, लेकिन आज बनाते हैं kashmiri noon chai। नून का मतलब है नमक, तो आज हम बनाएंगे नमकीन चाय। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच ग्रीन टी ले ली है। कोई भी ग्रीन टी जो आपके घर पर अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। और अब हमें क्या करना है, इसे अच्छे से बॉयल आने देना है। चाय हम सबको बेहद पसंद होती है। सर्दियों के मौसम में बढ़िया सा चाय का कप मिल जाए तो बस बात बन जाती है। यहाँ मैंने ऐड कर दिया है एक टीस्पून बेकिंग सोडा और इसी के साथ मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हमें इसे लगातार ना इस तरह से चलाते जाना है, इस तरह से उछालते जाना है जैसे मैं कर रही हूँ। तो इस तरह से हम करते जाएंगे और हमारी जो पिंक चाय है वो रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से लगातार हमें इसे चलाते जाना है। बेकिंग सोडा मैंने इसमें एक टीस्पून ऐड किया है। नमक स्वाद अनुसार आप इसमें ऐड करें। kashmiri noon chai पीने में बहुत अच्छी होती है। अगर आपको इंडाइजेशन हो रही है, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। लेकिन अगर आपको हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो फ्रेंड्स आप इसमें चीनी ऐड करके भी ये चाय एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन नून चाय का मज़ा नून चाय में ज़्यादा आता है। और देखिए किस तरह से ना इसमें झाग बन रही है। और झाग बनते बनते यहाँ पे देखिए मुझे इसे उछालते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं। और इसी तरह से ना हमें इसे लगातार उछालते जाना है। और आप इसका कलर देख सकते हैं, हल्का पिंक इसका कलर जो है वो यहाँ पे आ गया है। तो इस तरह से उछालना एक टेक्निक है जो आपको फॉलो करनी है। kashmiri noon chai कश्मीर में मिलती है, लेकिन अब आप इसे अपने घर पर भी बना सकते हैं और इसे एंजॉय कर सकते हैं किसी भी बढ़िया से ड्राई फ्रूट्स के साथ या फिर किसी बिस्किट के साथ। बहुत ही यमी ये चाय बनती है। तो देखिए इसे मैं लगातार उछालते हुए पका रही हूँ और उछाल उछाल के इसका जो कलर है वो एकदम बढ़िया पिंक आना शुरू हो गया है। kashmiri noon chai पीने में बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। मैंने कश्मीरी कॉन्ग फिरनी की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है, नदरू की रेसिपी शेयर की है, दम आलू की रेसिपी शेयर की है। तो सारी रेसिपीज़ आप ज़रूर चेक करें। और देखिए मैं लगातार इसे यहाँ पे ना उछाल रही हूँ। इसी तरह से उछालते हमें रहना है। तो इस तरह से उछालने से क्या होगा, इसका कलर देखिए आप देख सकते हैं, इसका कलर अभी से ही हल्का पिंक जो है वो हो गया है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि चाय किस किस को पसंद है और किस किस ने ये नून चाय ट्राई की है। अगर एक बार आपने इसे पी लिया ना तो आप दूसरी चाय तो भूल ही जाएंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एकदम ठंडा पानी।
तो यहाँ मैंने एक कप पानी और ऐड कर दिया है फ्रेंड्स। तो आपको जितनी चाय बनानी है उसी हिसाब से आप इस इसमें पानी ऐड करें। कश्मीर में क्या किया जाता है, ये पानी बना के रख लिया जाता है और जब आपका नून चाय पीने का मन करे इसमें दूध ऐड करके इसे सर्व कर दिया जाता है। लेकिन मैं यहाँ पे कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, इसलिए थोड़ा कम ही मैं इसे बनाऊँगी। और देखिए इसका कलर एकदम बढ़िया रेड ब्लडी कलर इसका हो गया है, जैसा कि हमें चाहिए था। तो इसी तरह से उछालते हुए ना मैं इसे लगातार पकाती जाऊँगी। तो अब ये हमारी चाय का जो कंसनट्रेट है वो रेडी हो गया है। अब यहाँ पे दूध गर्म कर लेते हैं। तो मैंने दूध को अच्छे से कर लिया है गरम। चाय हमारी अभी मैं इसको फिर से गर्म कर रही हूँ, हल्की ठंडी हो गई थी तो हल्का सा मैं इसे फिर से गर्म कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे गर्म कर लिया है और दूसरी तरफ दूध भी मैंने यहाँ पे गर्म कर लिया है। दूध में बॉयल आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं कंसनट्रेट को दोबारा से गर्म कर रही हूँ फ्रेंड्स। और इसमें ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए इलायची, लौंग। इसमें खूब सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड किए जाते हैं। अगर आपने कभी कश्मीरी कावा ट्राई किया है उसमें भी खूब सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड किए जाते हैं। जल्दी मैं कश्मीरी कावा की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी, वो भी पीने में बहुत टेस्टी लगता है। और लीजिए अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बर्तन और उसके ऊपर रख ली है छन्नी। तो उसमें हम सबसे पहले ना इसको छान लेंगे। देखिए मैंने इसे यहाँ पे छान लिया। और अब इसमें हम क्या करेंगे ना, दूध को अच्छे से बॉईल कर लेंगे पहले। तो दूध बढ़िया से बॉईल है। अब क्या करेंगे हम इसमें ये जो चाय का मिक्सचर हमने रेडी किया है वो इसमें ऐड कर देंगे। और एक देखिए एकदम बढ़िया पिंक कलर तो है ना, एकदम कमाल की बात, एकदम बढ़िया पिंक नून चाय हमारी बन करके रेडी हो जाएगी। आपको जितना कलर चाहिए उस हिसाब से आप इसमें जो कंसनट्रेट हमने चाय का बनाया है वो ऐड कर दें। और लीजिए हमारी नून चाय बन करके तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। अगर इसका स्वाद आपको एक बार लग गया ना तो आप दूसरी चाय को तो भूल ही जाएंगे, इतनी टेस्टी लगती है। और साथ के साथ ये हमें गर्मियों सॉरी सर्दियों में अंदर से गर्म भी रखती है, हमारी बॉडी को हीट प्रोवाइड करती है, सर्दियों के लिए बहुत अच्छी है, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी है। तो फ्रेंड्स एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये जो रेसिपी ये कैसी लगी। तो आइए अब इसे छान लेते हैं और इसे इंजॉय करते हैं। हमारी नून चाय बन करके हो गई है रेडी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। तो फ्रेंड्स फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share subscribe comment करना ना भूलें। Thank you for watching. थोड़ा सा इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देते हैं, अखरोट हो आपके पास ऐड कर दें, बादाम ऐड कर दें, पिस्ता ऐड कर सकते हैं, जो आपके पसंद हो, जो आपको इसमें ऐड करने हो ड्राई फ्रूट्स, आप बिना ड्राई फ्रूट्स के भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। Thank you for watching.